Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. आज हम कलांचो plant की फ्लावरिंग पर बात करेंगे। बहुत सारे कमेंट्स आए हुए हैं। तो ये Bryophyllum है जिस पर हमने एक वीडियो पहले शेयर कर चुके हैं जब हमने इसको रिपोर्ट किया था, तो इसके बारे में आगे बात करेंगे। तो पहले बात कर लेते हैं कलांचो plant पर। तो ये कलेंचो की देसी वैरायटी है, ये बहुत अच्छी होती है क्योंकि जो हाइब्रिड वैरायटी होती हैं उनमें क्या होता है, वो समर में उनको बहुत बचाना पड़ता है, यानी गर्मियों में बहुत देखभाल उनकी करनी पड़ती है, तब जाकर वो आप बचा पाते हैं। और अगर आपके यहाँ बहुत ज़्यादा गर्मियाँ पड़ती हैं तो जो हाइब्रिड कलेंचो होते हैं वो मर भी जाते हैं। तो ये जो है ये देसी वैरायटी है। आपको अगर कलांचो plant पसंद है और आपको ज़्यादा फ्लावरिंग चाहिए तो आप इस प्लांट को ज़रूर ग्रो कीजिए। और इसको ग्रो करना भी बहुत आसान है, एक तो ये कटिंग से भी ग्रो हो जाता है और जो इनकी लीव्स होती हैं उनसे भी आप इसको प्रोपेगेट कर सकते हैं। तो हमारे plant पर कलियां आनी शुरू हो गई हैं और जल्दी ही ये फूल बन जाएंगी। ये रेड कलर में फ्लावरिंग होती है जो कि काफ़ी दिन तक plant पर बनी रहती है। लगभग जब गर्मियाँ शुरू हो जाती हैं तो तब तक इसमें फूल आते रहते हैं। तो हमने अपने plant में कोई पिंचिंग नहीं की है, यानी कि कोई कटिंग नहीं की है, तो इतनी ज़्यादा फ्लावरिंग है। अगर आप इसमें पिंचिंग कर देंगे तो इसमें और भी ज़्यादा शाखाएं बनेंगी, जितनी ज़्यादा ब्रांचेज होंगी उतनी ही ज़्यादा इसमें कलियां आती हैं, फ्लावर स्पाइक बनती है, जो ये फूलों की स्टिक्स ही जो आप देख रहे हैं ये बनती हैं। तो जितनी ज़्यादा ब्रांचेज उतनी ही ज़्यादा फ्लावरिंग। तो ये चार पौधे हमने कटिंग से ही तैयार किए थे जो कि एक टेन इंचेस के पॉट में हमने ग्रो किए हुए हैं। तो इस तरह से अगर आपके पास एक छोटी सी कटिंग हो जाती है तो एक साल के अंदर ही आपके पास इसके बहुत सारे पौधे हो जाएंगे। तो ये इसका मेन plant है, मदर plant है, जो कि हमने एक प्लास्टिक ग्रो बैग में लगाया हुआ है, आपसे शेयर किया हुआ है लास्ट ईयर की वीडियो में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप ज़रूर चेक कीजिए। तो अभी इसमें भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग शुरू हो चुकी है और ये मदर plant है, तो जहाँ से हमने इसमें से कटिंग्स ली थी वहाँ से भी इसमें छोटे छोटे पौधे बनकर तैयार हो गए हैं। आज ये वीडियो इसलिए शेयर कर रहे हैं क्योंकि काफ़ी कमेंट्स आ रहे हैं कि कलांचो plant पर फ्लावरिंग कब होती है। तो कलांचो plant पर फ्लावरिंग सर्दियों में होती है और जो हाइब्रिड कलेंचो होते हैं जो नर्सरी में मिलते हैं उसमें फ्लावरिंग अक्टूबर से स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि वो plants बाहर से बनकर तैयार होकर आते हैं तो उसमें जल्दी फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है। जो आपके पास लास्ट ईयर के हाइब्रिड कलेंचो हैं उसमें सर्दियों में ही फ्लावरिंग स्टार्ट होगी, लगभग नवंबर के बाद दिसंबर में अपने अपने यहाँ के अकॉर्डिंग फ्लावरिंग शुरू हो जाती है। ओवरऑल कलेंचो सर्दियों में फ्लावरिंग करने वाला plant है। बस इसके लिए अगर आपको अच्छी फ्लावरिंग चाहिए तो पानी का ध्यान रखना होगा, पानी बहुत ज़्यादा नहीं देना है, बहुत हल्की नमी बनाकर रखनी है। और फ्लावरिंग नहीं हो रही है उसका कारण भी यही है कि आपके पॉट में बहुत ज़्यादा नमी हो रही है कलेंचो के, तो इस बात का आप ध्यान रखिए। तो ये है Bryophyllum जो कि कलेंचो की ही फैमिली से बिलोंग करता है। तो ये एक डिफरेंट वैरायटी है, इसमें लगभग चालीस स्पीशीज़ होती हैं जिनमें से ये एक है। तो ये हमारे पास नहीं था, ये हमें कैसे मिला है इस पर एक वीडियो हमने शेयर की हुई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर चेक कीजिए। लेकिन हमें इतनी उम्मीद नहीं थी कि ये इतना ज़्यादा खूबसूरत निकलेगा। बहुत ही इसकी डिफरेंट शेप है और बहुत ही ज़्यादा प्यारा है। और इसका स्टेम भी कलेंचो जैसा नहीं है, कुछ ज़्यादा ही मोटा सा स्टेम है इसका।
तो ये अपने आप में एक डेकोरेटिव आइटम बन चुका है, डेकोरेटिव पीस बन चुका है, ऑर्नामेंटल प्लांट है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। इतनी तो हमें उम्मीद भी नहीं थी। केयर इसकी कलेंचो प्लांट जैसे ही होती है और प्रोपेगेशन भी इसकी कलेंचो प्लांट की तरह ही होती है, यानी कि कटिंग से भी और लीफ से भी आप इसको ग्रो कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा प्यारी इसकी जो बात है ये इनके कप्स हैं। कुछ इस तरह के जो ये छोटे छोटे कप्स हैं ये बहुत ही प्यारे लगते हैं और एक सभी लीफ में ये इस तरह से एक कप ज़रूर है छोटा छोटा सा, जो कि एक डिफरेंट शेप है जो देखने में बहुत प्यारी लगती है। तो आप भी ज़रूर बताइएगा आपको ये प्लांट कैसा लगा। हमें तो बहुत ही प्यारा लगता है और बहुत अच्छा लगता है गार्डन में रख, रखा हुआ। तो अगर आपके पास भी है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। कोई क्वेरी है, क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में पूछिए। वीडियो कैसी लगी है ज़रूर बताइए। और कलेंचो की फ्लावरिंग के लिए सबसे ज़्यादा आपको पानी का ध्यान रखना है। बाकी केयर टिप्स हम शेयर कर चुके हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियोस ज़रूर चेक कीजिए और फिर भी अगर आपको कोई क्वेश्चन है, क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में पूछिए, हम आंसर करने की पूरी कोशिश करेंगे और जल्दी से जल्दी आंसर करेंगे। Thank you.